नमस्कार, आईएनडी स्पेशल संघ की नजर में आपका स्वागत है। मैं हूं सुनील श्रीवास्तव। जी हां, 2023 और 24 यानी विधानसभा और लोकसभा चुनाव को लेकर जहां भाजपा और कांग्रेस की नजरें विधानसभा सीटों के अलावा अपने प्रत्याशियों या यूं कहें विधायकों के परफॉर्मेंस पर है, तो वहीं एक नजर संघ की भी इन तमाम सीटों पर है। लेकिन संघ अब विशेष फोकस कर रहा है उन सीटों पर जहां कांग्रेस का वर्चस्व है या यूं कहें जहां कांग्रेस का दबदबा है। कांग्रेस के प्रभाव वाली सीटें अब संघ की नजर में हैं और यही वजह है कि खास तौर पर ग्वालियर अंचल की हम बात करें तो यहां पर ग्वालियर चंबल क्षेत्र की कई विधानसभा सीटें हैं जहां पर पिछली बार बीजेपी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था और कांग्रेस को जहां पर विजय मिली थी, अब उन सीटों पर संघ की नजर है। संघ ने अपने काम को लेकर भी नए सिरे से बदलाव किया है। अगर हम बात करें तो भिंड जिले में दो जिले कर दिए हैं, लाहार को एक अलग, अलग जिला संघ ने अपने हिसाब से बनाया है और लाहार में जो प्रचारक हैं उनकी तैनाती भी कर दी है। मध्य प्रदेश के लगभग जो संघ के लिहाज से हम बात कर रहे हैं, डेढ़ दर्जन से ज्यादा स्वयं सेवकों या प्रचारकों की तैनाती भी संघ ने कर दी है। यानी 23 और 24 के लिहाज से संघ अपना होमवर्क कर रहा है, जमीन मजबूत करने की कोशिश कर रहा है। और अगर हम बात करें तो क्योंकि संघ की जिन सीटों पर नजर है उनमें मुरैना, ग्वालियर, विदिशा, गुना, राजगढ़, नर्मदापुरम है, शिव, श्योपुर है, लाहार, भिंड, पिपरिया, डबरा, भोजपुर, गंजबासौदा, दमोह, बैतूल, सीहोर, रायसेन, शिवपुरी और राघवगढ़, ये वो सीटें हैं जहां पर संघ विशेष फोकस किए हुए है। अगर हम संघ की बात करें तो इन सीटों पर संघ के जो प्रचारक हैं, समयदानी हैं या विस्तारक हैं, उनकी टोलियां भेजी जाएंगी और यहां पर ये वॉलंटियर संघ के भाजपा के पक्ष में माहौल बनाने का काम करेंगे। जो मौजूदा फीडबैक है, जो मौजूदा हालात हैं, उसका फीडबैक संघ को देंगे। और इसके अलावा जो बीजेपी में लगातार गुटबाजी बढ़ रही है जिला स्तर पे, उस गुटबाजी को कैसे खत्म किया जाए, इसका रास्ता भी ये वॉलंटियर सुझाएंगे। संघ ने नए सिरे से अपने मध्य भारत प्रांत में कुछ पुनर्गठन किए हैं। जिस प्रकार मैंने कहा, पहले ही कहा कि भिंड को अलग करते हुए एक नया जिला लाहार बना दिया है संघ ने। तो कुल मिलाकर कामकाज के विस्तार के साथ, विभाजन के साथ अब संघ अपना पूरा होमवर्क कर रहा है, सियासी जमीन तैयार कर रहा है। और यहां पर जिस प्रकार के संघ के वॉलंटियर मैदान में आएंगे तो उससे माना जा रहा है कि बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने के साथ साथ जो मौजूदा सरकार को लेकर कहीं कहीं नाराजगी है या संगठन में जिस प्रकार से हम देख रहे हैं कि गुटबाजी है, उस गुटबाजी को खत्म करने का काम संघ के वॉलंटियर करेंगे, उसका रास्ता संघ के वॉलंटियर सुझाएंगे। तो कुल मिलाकर कांग्रेस के लिए जरूर ये चिंताजनक हो सकता है, क्योंकि लाहार की हम बात करें आखिरी बार 1985 में बीजेपी के वहाँ से विधायक जीते थे। 1990 की बात करें तो गोविंद सिंह, जो डॉक्टर गोविंद सिंह है, वो जनता पार्टी के सिंबल पर वहाँ से चुनाव जीते थे और उसके बाद से लगातार डॉक्टर गोविंद सिंह पिछले छह बार से कांग्रेस के सिंबल पर लहार से जीतते आ रहे हैं। यानी लहार भी एक महत्वपूर्ण सीट है संघ के लिए, बीजेपी के लिहाज से भी अगर हम बात करें, क्योंकि लहार की इस चुनाव में भी बात करें नगरीय निकाय में, तो बीजेपी वहाँ पर खाता नहीं खोल पाई नगर परिषद में। पंद्रह में से जो पार्षद हैं, तेरह कांग्रेस के और दो निर्दलीय वहाँ जीते हैं। तो संघ का विशेष फोकस अब कांग्रेस वाली सीटों पर है। राजनीतिक दल अगर आम लोगों से उम्मीद करते हैं, अपेक्षा करते हैं कि धर्म जाति से ऊपर उठकर वो काम करें, तो राजनीतिक दलों को भी सोचना चाहिए कि वोट के नजरिए से आम लोगों को ना देखें, राष्ट्र हित की बात करें, राष्ट्र के विकास की बात करें और लोगों के विकास की और बेहतरी का काम करें, क्योंकि सियासी चश्मे में व्यक्ति सिर्फ वोट नजर आता है। और अगर हम बात करें तो क्योंकि 23 और 24 का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है बीजेपी और कांग्रेस के लिए, इसलिए चाहे हम संघ की बात करें, चाहे कांग्रेस की बात करें या बीजेपी की बात करें, लगातार अपने वोट बैंक बढ़ाने के लिए नए नए कार्यक्रम और नए नए तरीके से जनता को जोड़ने की कोशिश हो रही है।